Everyone, welcome to TarunIAS Academy. मेरे पीछे तस्वीर, ये दिल्ली की तस्वीर है और आप नज़ारा देख सकते हैं कितना ज़्यादा पॉल्यूशन है। और इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि दिल्ली में हाल फिलहाल पॉल्यूशन का लेवल बेहद ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। इतना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है कि एयर इंडेक्स की अगर बात करें तो हाईली डेंजरस या फिर वेरी अनहेल्दी सिचुएशन में फ़िलहाल के लिए दिल्ली का एयर इंडेक्स पहुंच चुका है। अब बात है कि मैम इस बढ़ते हुए पॉल्यूशन से क्या कुछ इफ़ेक्ट हो सकते हैं और हाल फिलहाल में क्या कंडीशन है एग्जैक्टली आप हमें बता दीजिए। बट सबसे पहले आप यहाँ पे फ़ोटो देख लीजिए। अगर आप तस्वीरों को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे जो है बिल्कुल विजिबल, यानी कि जो विजिबिलिटी है, जो विजिबिलिटी है वो बिल्कुल है ही नहीं। कुल मिला के बहुत कम विजिबिलिटी यहाँ पे देखने को मिल रही है। ये एक और तस्वीर मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, दिल्ली हमारी भारत की राजधानी। और तस्वीरें कुछ इस तरीके से हैं कि काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट होता है कि कितना ज़्यादा हम लोग एनवायरनमेंट को हार्म कर रहे हैं, कितना ज़्यादा हम लोग प्रदूषण जो है कुल मिला के फैला रहे हैं। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये तस्वीरें जहाँ पे बिल्कुल भी विजिबिलिटी नहीं है, ठीक है, राष्ट्रपति भवन बिल्कुल दिख ही नहीं रहा है। अगर हम आप, मैं और आप अगर यहाँ पे ध्यान से इस तस्वीर को देखें तो बहुत कम दिख रहा है। बात है कि मैम कितना air quality index फिलहाल के लिए शो कर रहा है दिल्ली में, 286, 286 जो कि Very Poor Category. और अगर मैं आज का, यानी कि अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ आज कितना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। बट ये 286 का लेवल जो है ये आपका, आप कह सकते हो एक नॉर्मल लेवल है जो कि दिल्ली में चलता है और ये भी वेरी पुअर क्वालिटी को डिपिक्ट करता है। इसी से आप यहाँ पे आइडिया लगा सकते हो कि कितना ज़्यादा गंभीर ओवरऑल ये सिचुएशन है। Air quality index की अगर बात की जाए, सबसे पहले जीरो से अगर 50 के लेवल तक एयर क्वालिटी है तो that means air quality बहुत अच्छी है, गुड लेवल पर है। कुल मिला के air quality index में एयर क्वालिटी जो है वो आपके छह लेवल्स पर नापी और भापी जाती है। सबसे पहला लेवल होता है जहां पे एयर क्वालिटी को हम गुड कैटेगरी में रखते हैं। तो गुड कैटेगरी में कौन सी एयर क्वालिटी आती है जो कि जीरो से पचास तक का जो है जिसकी नंबरिंग आती है, तो वो उस पर्टिकुलर जो आप कह सकते हो कि अगर नंबरिंग जीरो से पचास में आए तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हवा है और काफ़ी सब कुछ मामला काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो गुड कैटेगरी में एयर क्वालिटी आती है जो कि कभी भी नहीं गई दिल्ली की अगर बात करें तो। फिर 51 से अगर 100 पे वैल्यू आती है तो मॉडरेट कैटेगरी आती है। मॉडरेट कैटेगरी यानी कि आप वो आप वो हवा जो है वो आ, आ, सांस ले सकते हैं उस हवा में और कुछ भी ज़्यादा जो है नुकसान नहीं होने वाला है। मॉडरेट है, टॉलरेबल कैपेसिटी है, टॉलरेबल जो है क्वालिटी है एयर की, जो कि दिल्ली में ये भी लेवल नहीं आता है। उसके बाद आता है स्लाइटली अनहेल्दी, यानी कि थोड़ा सा अनहेल्दी है, तो वो कौन सा लेवल होता है, 101 से 150 का लेवल होता है। तो 101 से अगर 150 तक के बीच में वैल्यू आती है तो यानी कि स्लाइटली अनहेल्दी है, ठीक है। तो ये अगर हम बात करें तो यहाँ पे कौन-कौन सी सिटीज़ रेंज करती हैं और दिल्ली क्या इस लेवल में आता है? तो नहीं जी, इस लेवल में भी दिल्ली नहीं आता है। आगे बढ़ लो अब। आगे अगर देखेंगे तो अनहेल्दी, अनहेल्दी यानी कि सिचुएशन वाकई ही ज़्यादा गंभीर है। तो 151 से अगर 200 के बीच में वैल्यू आती है तो यानी कि जो ओवरऑल लेवल है उसको अनहेल्दी एयर, एयर के अंतर्गत वो आता है, यानी कि अनहेल्दी एयर कंडीशंस के अंतर्गत वो आता है। तो कुल मिला के यहाँ पे अगर अनहेल्दी में आए 151 से 200 तो ये भी यही डिपिक्ट करता है कि air quality काफ़ी ज़्यादा अनहेल्दी है। क्या मैम दिल्ली का यहाँ पे इस रेंज में जो है दिल्ली का air quality लाई करता है? तो नहीं जी, यहाँ पर भी लाई नहीं करता है। उसके बाद आगे बात करते हैं 201 से 300, 201 से 300 का लेवल यानी कि वेरी अनहेल्दी। अब यहाँ पर क्या मैम दिल्ली का air quality आता है? तो जी हाँ, हाल फिलहाल के लिए यहीं पर मेजॉरिटी में जो है जो मार्क रहता है वो 296, 286 इस वैल्यू रेंज के बीच में रहता है दिल्ली का air quality का इंडेक्स। अब आप यहाँ पे आइडिया लगा सकते हैं कि वेरी अनहेल्दी यानी कि वो हवा जो आप सांस ले रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा दूषित है, काफ़ी ज़्यादा प्रदूषित है, और उस हवा में सांस लेने का मतलब क्या है कि काफ़ी ज़्यादा घातक सिचुएशन जो है वो पैदा हो सकती है। तो वेरी अनहेल्दी कैटेगरी में जो है वो air quality आता है। उसके बाद अगर हम बात करें हजार्डियस यानी कि मतलब बेहद ज़्यादा खतरनाक, मतलब उसको आप इनहेल करना ही नहीं है, बट फिर भी लोगों की मजबूरी है, उनके घर वहाँ पर हैं, व्यवसाय वहाँ पर है, काम कर रहे हैं, तो इसीलिए उनको वही उसी हवा में सांस लेनी पड़ेगी, बट वो काफ़ी ज़्यादा बॉडी के लिए नुकसानदायक है। तो ये दो जो दो कैटेगरी है ना, वेरी अनहेल्दी और हजार्डियस। वैसे तो आपका अनहेल्दी भी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, बट अगर दिल्ली के लेवल को देखा जाए तो वेरी अनहेल्दी और हजार्डियस वाली अगर सिचुएशन होती है तो यानी कि काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो खतरनाक सिचुएशन अगर हो सकती है। मैम आज जब आप रिकॉर्ड कर रहे हो तो क्या कुछ air quality का हाल है फिलहाल ये भी बता दो, बट उसके पहले रीजंस डिस्कस कर लेते हैं कि आखिरकार air pollution का जो रीज़न है, जो air pollution बढ़ता जा रहा है दिल्ली में, उसके क्या कुछ कारण है, क्या कुछ जो है कारण देखने को मिलते हैं। तो कारण अभी हम डिस्कस करेंगे, बट पहले आज का मैं आपको हाल बता दूं कि आज का क्या हाल है। देखो आज कौन सी तारीख है भाई, आज है आपकी 23 अक्टूबर, है ना। आज 23, आज है आपकी, सॉरी, आज है आपकी 22 अक्टूबर। 22 अक्टूबर की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले 19 अक्टूबर की बात कर लेते हैं। 19 अक्टूबर को दिल्ली का हाल कुछ इस तरीके से था कि air quality का जो इंडेक्स था वो 2011 पर जो है आ टिक गया था। अब 2011 मतलब कि कुल मिला के वेरी अनहेल्दी सिचुएशन थी। फिर 20 अक्टूबर वाले दिन, 20 अक्टूबर वाले दिन 242 आ गया, यानी कि बढ़ता जा रहा है, तो वेरी अनहेल्दी यहाँ पे सिचुएशन देखने को मिली। फिर 21 अक्टूबर आया, 21 अक्टूबर में 240 रहा, यानी कि लगभग 242, 240 के आसपास रहा, तो सिचुएशन जो है वो कैसी देखने को मिली, वेरी अनहेल्दी देखने को मिली। अब आज अगर हम बात करें, यानी कि मैम आज आप वीडियो जब रिकॉर्ड कर रहे हो तो आज दिल्ली की हालत क्या है air quality के मामले में, आज है 309, 309 हजार्डियस अब इस यहाँ पे ज़रा आप देखो, यहाँ पे ज़रा आप जो मैंने आपको दिखाया था, यहाँ पे देखो 309 मुझे बताओ किस कैटेगरी में लाई करेगा। हजार्डियस है आज का air quality और इसीलिए आज मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो लेकर आई आई हूँ। हजार्डियस सिचुएशन है आज, अगर आप लोग दिल्ली में हैं, सांस ले रहे हैं, दिल्ली की एयर को इनहेल कर रहे हैं, यकीन मानिए काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिक है आज की हवा, हजार्डियस सिचुएशन है वहाँ पर। अब फर्दर कल के क्या हालात रहने वाले हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कल जो है आपका 23 अक्टूबर और 154 पे पहुंचता हुआ, यानी आज जो है काफ़ी ज़्यादा वाटर टैंकर्स चलाए जाएंगे, पानी जो है काफ़ी ज़्यादा छिड़काव किया जाएगा, कुल मिला के नीचे जो है वो लेवल लाने की कोशिश की जाएगी, जो कि बहुत हद तक सक्सेसफुल भी हो जाएंगे। कल का माना जा रहा है कि 154 air quality पहुंच जाएगा, जो कि अनहेल्दी है अगेन। देन 24, 24 149 पहुंच जाएगा, अगेन अनहेल्दी, और 25 151 जो कि दोबारा से अनहेल्दी होगा। बट आज सबसे ज़्यादा दूषित है दिल्ली की हवा, और यही मैं आप लोगों को बताना चाह रही थी। हजार्डियस लेवल, यानी कि आप सोचिए कि आ, सांस लेना जो है कुल मिला के दुश्वार होता जा रहा है कुल मिला के दिल्ली में, ठीक है। अब अगर बात करें हम डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ की, भारत की डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ और क्या है उनका air quality का आंकलन, तो उसके बारे में जान लो। सबसे ज़्यादा अगर आपको air quality का बढ़ता हुआ पॉइंट कहीं नज़र आता है तो वो है हमारे भारत की राजधानी नई दिल्ली। 317, 317 हजार्डियस, अभी मैंने आपको समझाया था तो hazardous quality. Then Noida UP में 225, ये भी कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है, ध्यान रखिएगा, वेरी अनहेल्दी के अंदर लाई करता है। उसके बाद गुरुग्राम हरियाणा 193 के अंदर आता है। Then Ghaziabad UP 186, Bhopal MP 178, Durgapur West Bengal 176, Faridabad Haryana 176, Nagpur Maharashtra 173, Meerut UP 172। फिलहाल के लिए आप देख सकते हैं ये है हालात डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ के और डिफरेंट डिफरेंट उनके air quality indexes के। अब उसके बाद हम चर्चा करेंगे, किसकी चर्चा करेंगे हम लोग, रीजंस की, कि मैम क्या वो कारण है जिसकी वजह से दिल्ली की हवा जो है वो दूषित पे दूषित होती जा रही है, कुल मिला के सांस लेना जो है दुश्वार हो रहा है। सबसे पहला कारण हम देखेंगे कि वेरिकल्स, वेरिकल्स यानी कि गाड़ियाँ, गाड़ियाँ और भी वाहन जो होते हैं वो सभी। अब आपको सभी को पता है कि वेरिकल कितना ज़्यादा बढ़ रहा है, ट्रैफिक की समस्या, भाई आप चले जाओ अगर ट्रैफिक वाले एरिया में दो घंटे लग जाते हैं छोटे से एरिया को जो है कुल मिला के क्रॉस करने के लिए। तो तो वेरिकल जो है आप कह सकते हैं कि Delhi has millions of vehicles and their emission is a major contributor to air pollution. अब जो ट्रांसपोर्टेशन से, जो ट्रांसपोर्ट से जो जो पॉल्यूशन निकलता है, ठीक है, तो वो एक मेजर कारण। Then industrial emission, factories, plants, इन सभी से स्मोक निकलती है, धुआं निकलता है, ये भी एक मेजर कारण है। Then stubble burning, stubble burning यानी कि जो आप खेत वगैरह ये जो जलाते हैं, परौली जो जलती है, जिसके कारणवश दिल्ली का पॉल्यूशन लेवल उस टाइम पे वर्स हो जाता है। अभी जब गेहूं फसल कटेगी गेहूँ की फसल कटेगी और साथ ही साथ चावल की फसल कटेगी, तो आप समझ सकते हैं कि पराली जब चावल की फसल कटेगी, ठीक है, तो क्या होगा कि जो किसान हैं वो क्या करते हैं कि ऊपर ऊपर से जो है फसल काट देते हैं और फिर नीचे की जो उनकी बचती है वो उसको जला देते हैं, जिसे परौली, परौली जिसे कहा जाता है। तो कुल मिला के जब वो जलाते हैं, आप सोचिए कि वो सारा धुआँ जो है कुल मिला के हमारे वातावरण में जाता है, जो कि जब हम इनहेल करते हैं, सांस लेते हैं उसको, तो फर्दर वो बहुत ज़्यादा दूषित हो जाता है, क्योंकि दिल्ली लैंड लॉक्ड स्टेट है और इसीलिए वो जो इम्पैक्ट है वो सबसे ज़्यादा, पराली का सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट दिल्ली में आके पड़ता है। देन वेस्ट बर्निंग, जो कूड़ा कचरा जलाया जाता है वो भी मेजर कारण है पॉल्यूशन लेवल को बढ़ाने का। डोमेस्टिक कुकिंग भी एक मेजर कारण है, कंस्ट्रक्शन डस्ट भी जो है मेजर कारण है, वेट कूलिंग टावर्स, अब जो है वेट कूलिंग टावर्स, एसी अगर हम बात करें, सी एफ सीज का यूज़ होता है, ठीक है, तो वो भी अपने आप में ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रीब्यूट करता है, ठीक है। अब यहाँ पे मीट्रोलॉजिकल कंडीशंस भी, ओवरऑल विंड की स्पीड अगर कम हो जाएगी तो पॉल्यूशन लेवल बढ़ जाएगा, तो यानी कि मीट्रोलॉजिकल कंडीशंस भी हैं जो कि ओवरऑल कंट्रीब्यूट करेंगी। अब बात करेंगे करंट air quality का क्या कुछ आंकलन आप कर सकते हो, यानी कि कौन-कौन से मेजर पॉल्यूटेंट्स हैं जो कि मेजरली इंपैक्ट कर रहे हैं air quality को। सबसे पहले अगर हम बात करें तो P M ten, P M ten की अगर हम बात करें, यानी कि जो मेजर पॉल्यूटेंट है जो कि सबसे ज़्यादा घातक साबित हो रहा है फिलहाल में, जो कि air quality को, दिल्ली की air quality को काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक पहुंचा रहा है, वो कौन सा है भाई? पी एम टेन है। वो पी एम टेन का लेवल जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक हो रहा है। उसके बाद अगर हम बात करें दूसरा कौन सा है तो है पी एम टू पॉइंट फाइव, यानी कुल मिला के ये दोनों P M ten, P M two point five. P M क्या होता है? Particulate matter, particulate matter ten, particulate matter two point five फिलहाल के लिए काफ़ी ज़्यादा घातक साबित हो रहे हैं किसमें? दिल्ली में। देन बात करें ओजोन थ्री, यानी कि O three, N O two, S O two, C O, ठीक है। तो कुल मिला के अगर सिक्स कॉन्स्टिट्यूएंट की बात करें जो कि दिल्ली का हाल बेहाल कर रहे हैं, दिल्ली का ही नहीं बल्कि मेजर सिटीज़ का हाल बेहाल कर रहे हैं, तो वो ये छह पॉल्यूटेंट्स हैं जो कि मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे लिख दिए हैं। और इनकी वजह से जो है कुल मिला के इनके बढ़ने की वजह से जो है air quality काफ़ी ज़्यादा दूषित हो रही है, सांस लेना आज की डेट में दुश्वार हो रहा है। स्क्रीन के ऊपर आप ये छह के छह देख सकते हैं। P M two point five concentration is currently forty two point two times the W H O annual air quality index, यानी डब्ल्यू एच ओ ने कहा है, डब्ल्यू एच ओ ने एक लिमिट दी है कि पी एम टू पॉइंट फाइव इतना होना चाहिए, उसका मल्टीप्लाई कर दो फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव से, उतना जो है कुल मिला के हाल फिलहाल दिल्ली में वैल्यू आ रही है पी एम टू पॉइंट फाइव की। इसी से आप लोग अंदाज़ा लगा लीजिए कि सिचुएशन कितनी ज़्यादा घातक है और क्या कुछ यहाँ पे जो है हमें कंट्रोल करना चाहिए। ये एक बहुत सीरियस इशू है, बहुत सीरियस वीडियो है, इसको जो है ध्यान से आप लोगों को देखना है और प्लीज़ अपनी तरफ से जो है कुछ भी ऐसा काम मत करिए जिससे कि आप लोग एनवायरनमेंट को दूषित करें या फिर air pollution को फैलाएं। आप कारपूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप देखिए, अगर आप अकेले हैं और अगर आप ऑफिस कार से जाते हैं तो अपने कोलीग्स के साथ मिलकर कारपूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। वेस्ट को बिल्कुल भी मत जलाइए। तो आप अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट कीजिए। हर, अगर हर एक इंडिविजुअल अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट करेगा तो ओवरऑल सिचुएशन जो है वो काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाएगी। फिलहाल के लिए यही पे ही इतना ही और thank you so much, have a nice day, bye bye, take care, good luck and God bless you.